हेलो फ्रैंज वेलकम वेकिन एगरिकल्चर सक्सेज भानी राम डाल यूटूब चैनल प्लान न्यूट्रेंट वीडियो सीरीज में अपने नो वीडियो अप्लोड कर चुके हैं जो अपना पिछला वीडियो था नो नमबर का जो वीडियो था उसमें अपने फार्टिलाइज क्लासिफिकेशन को कंटिनी रखते हुए अपना प्लान न्यूट्रेंट वीडियो सीरीज का ये दस्वा वीडियो है पिछले वीडियो में अपने फार्टिलाइजर की बात की थी जिसमें अपने अपने मिक्स कर सकते हैं कौन सा नहीं कर सकते इस पर भी अपने डिसकस जाए दिक बात की थी और उस साब से ज्यादा बैसिक नेचर का है और कौन सा बैसिक नेचर का है अपने इस पर डिसकस हुआ था नेक्स जो अपना क्लासिफिकेशन है वो है बेस्ट और न्यूटेंट परजेंश के इसाब से और न्यूटेंट्रेंट्स है वह कौन सी फ़र्म में अवलेबल होता है उसी साब से तो इसी साब से अगर आपने बात करें तो सबसे पहले है नाइट्रोजन अस उसको nazion में हिं लेते है नैय्ट्रोजन नाइट्रेटर जो फ़र्म हो तवर्म होती है बहुत ज्यादा वोटसूलीबल होती है पानी अदर बहुत ज्यादा घुलंची होती है तो प्लांटश को ब्ली कर देते हैं तो यह पानी के साथ बहुत जलदी हो इसलिए इसको highly mobile बोलते हैं तो यह इसका जो जो लोज है बहुत ज़ादा होता या निक्षालंग से नायट्रेट अभो पानी के साथ घुल कर नीचे चली जाती है पड़ी प्रॉब्लम है इसलिए अपने क्या करेंगे इसको स्प्लिट डॉज में बांट बांट के देंगे कुछ स्वावी टाइम यानि बॉआई के समय है कुछ 30-40 बाद फिर अगला कुछ 30-40 बाद इस तरह स्प्लिट डॉज में दी जाते हैं जब अपने इसको खेट में डालते हैं तो यह बैसिक डालती है इसलिए ज़्यादा जो बैसिक सॉइल होती है उसके अंदर इसका अप्लिकर समय करना चाहिए उसके अलावाद यह बहुत जादा वोटर सॉलिबल होती है तो जो ड्राइड एरिया है वहां के लिए सबसे नाइडरेट है केल्सियम नाइड़ेट है अपोटेशम नाइडरेट है यह इसके एकजामपल है इन्वे कितने पर्सेंटेज में परदाय्टा 50 या आगे जस्ट अपने डिटेल से डिसकस करते हैं कि अगर आपने बात करें आमोश्व फार्म इंट्योंक में लिए प्लाइ विखेंगे ऐन इस सही प्लांट मैं पौन कोई रेंगें हैं तो दो क् हैडी को तो सब्सक्राइब होाँ के रिखेंगे प्लांट प्लांट बोलते हैं कम गतिशिल भी बोलते हैं तो नाइट्रीट के कमपेर में क्या होता है यह थोड़ा थीमे मिलती है और इसका जो लीचिंग है उससे नुक्सान भी नहीं होता है नाइट्रीट अब ज़्यादा सोलीबल होती है जो अब अपने बात करे थे नाइट्रेट बहुत ज् इसको अपने सोयल में कम दिया जाता है इसके एक्जांपल है अमोनियम सलफेट अमोनियम क्लोराइड और आइडाइज अमोनिया इनमें नाइट्रोजन परसेंटेज क्या होता है आगे अपने डिसकस करते हैं अमोनियम सलफेट र solche सबसे अमोनियम झाओ जाता तो यह दान कोई कि लिए lot और हел सबसे बड़ियां महता है ऑसे तुरंथ इसमने फाइडा होता है और तो इस्तान मिल जाता है और दी तो तुरंत भी मिल जाएगा और सब्सक्राइब मिल जाएगा इसमें अमोनियम नाइटरेट आपकी जब्सक्राइब तो यह कुछ आइड नाइटरेट के एक्जामपल है नैटरोजन फोर्म नाइटरोजन फोर्म की वह होती है अगली जो फॉर्म होती है nitrogen fertilizer की वह होती है amide fertilizer amide का example है एक तो यूरिया है दूसतरा calcium cyanamide है ये भी अगर अपने बात करें जो amide वो में है इंडिया में सबसे जादा जो popular है वो यूरिया fertilizer है और more than 80% जो nitrogen fertilizer है वो यूरिया ही काम में लेते हैं nitrogen के लिए उसका 80% अकेला यूरिया यूरिया है इंडिया के इंदर सबसे जादा पॉपुलर fertilizer है और यह amide form का तो अपने कह सकते हैं कि इंडिया के इंदर nitrogen fertilizer में जो सबसे जादा पॉपुलर है वो कौन से amide fertilizer पॉपुलर और particular fertilizer का नाम ले तो वो कौन सा होगा यूरिया यूरिया को अपने organic fertilizer भी बहुते हैं कार्बनी कुरवरक भी बोला जाता है केल्सियम साइनमाइड है इसको नहीं बोलेंगे कार्बनी की यह तो अकार्बनी की कहलाएगा अब अपने बात करें यूरिया की देखो यूरिया जब आप soil में देते हो तो यह acidic effect बात करें थोड़ा सा इनके identification की बात करें तो सबसे पहले ammonium sulfate यह जिसमें nitrogen ammonia form में होता है यह दिखने में देखो वाइट कलर का दिखता है इसमें जो nitrogen का percentage होता है वो 20.6 percentage होता है उसके लाइस में sulfate भी पाया जाता है तो sulfur का जो content होता है 24.0% होता है जूट और राइस के लिए सबसे बढ़िया होता है इसको राम से बढ़िया तरीके से लंबा स्टोर किया जा सकता है लेकिन जब rainy season होता है तो इसके अंदर लंपी condition आ जाती है या क्याक्स वारगेरा बनने के chances रहते हैं इट कैन अप्लाइट भी फोर सॉविंग से पहले भी देते हैं और टॉप ड्रेसिंग के रूप में अपने इसको दिया जाता है टॉप ड्रेसिंग क्या होता है है यह भी ऐसे वाइट की तरह ही होता है इसमें जो नाइट्रोजन कंटेंट होता है वो 20 परसेंट तक होता है अमोनियम क्लॉराइड में नाइट्रोजन का परसेंट होगा 26 परसेंट लेकिन इसमें कल्लॉराईड होने की वजह से इसको स्विनेशी क्रॉप journals में या पिर ट्यूपर्स में या जो सुगर क्रॉप में या सबसे ज़्यादा मात्रा की बात करें तो इसी के अंदर होती है यह कलर लेस होता है और एक पंजन्ट गेंस होती है इसके बड़े-बड़े स्लेंडर होते हैं जिनको अपने खेत के अंदर लाके सिधा श्प्रे किया जाता है इसके अंदर नाइट्रोजन कंटेंट होता है वह एक यह तरल बन जाता है अंडर सुटेबल कंडिशन और टेंपरेशर में अगर इसको रखा जाए तो तब इसका अ करने के लिए सबसे था है नेघ्यक्त ने बात करें शोड़ीयम नाइट्रेक्ट अभी नइस स्था mean जो पकरया नाइट्रियंग स्रेद्न ओंप देख्सें आपने भंव सोडियम नाइट्रेक्ट ने इसनी अगर अपने लगातार क्या है बहुत ज्यादा क्वांटिटी के अंदर सोडियम नाइट्रेट किसी मरदा में देते जा रहे हैं तो क्या होगा जो सोडियम आयन है उनका कॉंसेंट्रेशन बढ़ जाएगा और सोडियम हो जाएगी पैसिक नैचर की हो जाएगी सोडियम कंटेंट जादा होने से सोडियम क्या हो जाती है पैसिक हो जाती है पेटर या फीर चिलन नाइट्रेट के नाम से भी जानते हैं और सोडियू नाइट्रेट है उसको अपने अज को आशोडिक सोइल में देना था कियोंकि या बैसिक नेट्र का होता है स्टोइल के अंदरो डालता है अगर अजिडिक में देंगे तो कुछ पीध इंगरीज आपने बात करें केल्सियम नाइट्रेट का फॉर्मूला है आप देख सकते हूं और इसके अंदर जो नाइट्रोजन का परसेंटेज होता है वह 15.5% और केल्सियम का जो परसेंटेज होता है वो 19.5% होता है और उसके इलावा यह भी स्वाइल में बेसिक इफेक्ट डालता है अगर अपने इसको ऐसेडिक स्वाइल में दे तो यह पीज है उसको कहीं ना कहीं मैंटेन करता है मैं दियान रखना इसमें नाइट्रोजन कंटेंट इसमें 15.5% होता है और केल्सियम है वो 19.5 होता है साथ साथ में आपको फेटिलाजर के फॉर्मूले भी देखने है कही बात फॉर्मूले से भी क्योशन पूच लिया जाता है नेक्स्ट है नाइट्रेड फेटिलाजर के अंदर अपने पोटेशियम नाइट्रेड देखो इ नाइट्रोजन अबलेबल लेटिंग पढ़ने के साथ पी एच्प फेट्रोव होता है नेक्स्ट अपने बात करें अमोनियम नाइट्रेड यह इसा फेटिलाजर है जिसके अंदर जो नाइट्रोजन है वो अमोनिकल फॉर्म में भी है और नाइट्रेड फॉर्मूला देख इसके अंदर आदा जो नाइट्रोजन है वो अमोनिकल फॉर्म में होगा और आदा जो नाइट्रेड फॉर्म में होगा यह लगबग न्यूटल होता है और इसका लीचिंग से भी कोई बड़ा लोस नहीं होता है लीचिंग से लोस नहीं होगा क्योंकि अमोनिकल फॉर्म मे नेचर का है लंबे टाइम तो इसको अपने प्राइब कर सकते हैं थोड़ा पहुँ पर श्रॉट फेक्ट डालता है इसलिए अपने इसको बैसिक शॉयल या न्दर पाम में लिया जा सकता है और अगर यह अपने क्या है इसको श्टोर करते हैं तो इससे खत्रा रहता है क्यों प्लीटल होता है इसको अपने यह जांते हैं किस्ण फाल सुल लगा कर सकते हैं और basic soil है उसके अंदर भी apply कर सकते हैं लेकिन जो ज़्यादा तर apply किया जाता है इसको acidic soil के अंदर दिया जाता है और यह क्या होता है हामलेस होता है इसका इतना कोई नुक्सान नहीं होता स्टोर भी अच्छे से कर सकते हैं और इसमें lime की quantity होती है जिससे unclamable nature वेlaw इसका नहीं होता है नेक्स्ट अपने बात करें ammonium sulphate लावा इसके अंदर चबीस फरसेंट है वह नाइट्रोजन होता है जो नाइट्रोजन होती है और 6.5 परसेंट वो नाइट्र Alec परसेंट जो नाइट्रोजन है वह नैट्रेट का मिक्सर होने की वاجह देखो बार अमोनिया इसको इसमें नाइट्रोजन ज्यादा अमोनीकल फॉर में होती है और शिर्फ 6.5% होती है वह इनाइटेड फॉर में होती है क्रिस्प्लिय फॉर में होता है ड्राइ वाइट ग्रेनुलर्स देखने को मिलता है यह आप देख सकते हो यह डाइग्राम इसका इडेंटिपिकेशन भी आपके काम आएगा वाटर सॉलिबल होता है प्लांट्स को क्विकली मिल जाता है सभी क्रॉप्स में अपने इसको काम मे ले सकते हैं लेकिन सॉल पर जाएगा वह एसे टिक जाएगा इसलिए सबसे बढ़िया रहता है इसको अपने स्वाविंग से पहले वाई से पहले भी देते हैं और टॉप ड्रेसिंग खड़ी बसल में वी सॉलिड फॉर्म में दिया जाता है नेक्स्ट यूरिया सबसे इप बढ़ देते हैं जैसे यह बारेसा भी लिखा होता है नस्टू लिख दिया इसके बाद शीयो टू और उसके बाद अनस्टू तो एक ही बात है चाहिए फॉर्मूला के बार फॉर्मूला कुछ ले जाता है इसमें जो नाइट्रजन कंटेंट होता है वह 46% होता है यह देख वोटर सॉलिबल होता है इसलिए अपने इसको स्प्लिट डॉज में देते हैं कुछ स्वाविंग के टाइम कुछ खड़ी फसल में टॉप ड्रॉसिंग के लिए बाकी देखो यूरिया को अपने स्वाविंग से पहले भी देते हैं यानि स्वाविंग टाइम भी देते हैं सबसे बढ़ी फसल में solid format देते हैं उसके अलावा nitrogen जो fertilizer है उनमें सबसे जाद़ folio application इसी के अंदर popular है folio application का मतलु होता है खड़ी फसल में इसका पानी के साथ गोल बनाकर पतियों पे चड़ते हैं तो उसको अपने क्या बोल देंगे folio application बोलेंगे जनरली folio application में यूरिया का अपने गोल काम में लेते हैं, solution काम में लेते हैं, 2-6% है, लेकिन सबसे बढ़िया जो solution का concentration होता है, वो 2% होता है, सभी plants के लिए सबसे बढ़िया जो यूरिया के गोल का percentage होगा, वो 2% होगा, जब अपने यूरिया त्यार की जाती है, तो इसमें क्या होता है, कि और अगर अपने इसका पोली रेप्लिकेशन त्यार कर रहे हैं यानि भोल बना रहे हैं वोटर सॉल्यूबल पॉम में इसको त्यार कर रहे हैं तब बायू रेट है उसका रहे हैं इसको में एक आपने आपकाइशन में बहुत करें कैल्सियम साइनमाइड कैल्सियम साइनमायड यह माइन्फ में यूरिय नेकिन उर्फियर इसको और इन ओर इन ऑर्यलिक फेटियरी बोलेंगे और इसके अंदर नाइ्ट्रोजन का कंटेंट होता है वो 20.6 । यह ग्रैइज वाइट पाउडर मेटेरियल होता है यह होने के बाद अमोनीया प्रवाइड करवाता है और ही नाइट्रेड में बदल जाती है यह देहने में इस कलर गाभ होता है बाकि जो नाइट्रोजन फट्रिलाइजर के अपने बात करें तो थायो यूरिया थाय यूरिया के अंदर 36.8% नाइट्रोजन होती है थाय यूरिया बहुत कम काम में लिया जाता है वाकि थाय यूरिया जो ट्यूबर स्क्रॉप अगेरा होती है उनके अंदर डॉर्मेंसी ब्रेक करने के काम में लिया जाता है उसके लाए ऑक्सेमाइड है इसके अंदर 31% न इसको i-b-d-u भी बोलते हैं इसमें 32.5% नाइट्रोजन अगराता है प्रोट्य नाइट्रोजन फास्ट फॉरस होता यह कुछ नाइट्रोजन फैलेजर है वह है एकस्ट वीडियो में अपने बात करेंगे फास्ट फॉरस फैलाइजर और पोटासिक फाटिलाइजर के और माइक्रो न्यूटेंट से लेटर जो भी फाटिलाइजर है अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आ रहे हैं तो लाइक कीजिए शेर कीजिए और अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए